सियासत के सब रंग देखिए और पूरी समझदारी से देखिए। देश में युद्ध का माहौल है, क्यों है सबको पता है। 14 फरवरी 2019 को पुलवामा में फिदायीन हमला हुआ। उसके बाद शोर मचने लगा कि जिस जैश ए मोहम्मद ने, जिस मसूद अजहर ने इस हमले को अंजाम दिया, उसके ऊपर कार्रवाई हो। जाहिर सी बात है, जिन्हें कार्रवाई करनी थी वो ठंडे दिमाग से रणनीति बना रहे थे, लेकिन मीडिया में, पॉलिटिकल सर्कल में, सोशल मीडिया में एक उन्मादी किस्म का शोर था जो व्याप्त था। उसके बाद 26 फरवरी आई, देश ने सर्जिकल स्ट्राइक की जैश ए मोहम्मद के ठिकाने पर बालाकोट में, और 27 फरवरी को पाकिस्तान की तरफ से काउंटर ऑफेंसिव हुआ जिसका जवाब दिया गया। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद नेताओं के बयान आए, विपक्षी दलों के बयान आए, कहा कि हम देश के साथ हैं, एयरफोर्स को सलाम। अरुण जेटली का बयान आया कि विपक्ष जो बयान दे रहा है उससे पाकिस्तान को मदद मिल रही है। तो कुल मिलाकर सब कह रहे हैं कि सियासत नहीं करनी चाहिए और सब सियासत कर रहे हैं। 26 बीती, 27 बीती और आई 28 फरवरी, और टीवी स्क्रीन पर नजर आए भारतीय जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी। जी, मेरा जी के दुरुस्त है, मुझे पता है कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं और मुझे पता है कि नरेंद्र मोदी खुद उनके शब्दों में प्रधान सेवक हैं, लेकिन इस वक्त वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। वो मेरा बूथ सबसे मजबूत का नारा बुलंद कर रहे हैं और देश को संबोधित कर रहे हैं। माफ कीजिएगा, देश को नहीं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे हैं। पंद्रह हजार जगहों से वॉलंटियर जुड़े हुए हैं, लेकिन संबोधन ऐसा कि जैसे देश को कर रहे हैं और बात ऐसी कि जैसे प्रधानमंत्री करे। तो ये जो मिक्सचर है, ये जो घालमेल है कि कभी प्रधानमंत्री बोलता है, कभी भाजपा का नेता बोलता है, कभी देश की बात करता है, कभी बैकग्राउंड में दल रखता है, कभी सुरक्षा की बात करता है और कभी चुनावी टोन अख्तियार कर लेता है। देश इसको भी देख रहा है। थोड़ा सुन भी लेते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी आज बोल क्या रहे हैं।
कितना भी इंटेलिजेंट क्यों ना हो, साल भर उसने पढ़ाई भले ही कितनी भी क्यों हो, परीक्षा के आखिरी दिनों में उसे पूरी शक्ति लगानी ही पड़ती है। आप भारतीय जनता पार्टी के लिए बूथ के नायक है और बूथ ही हमारा किला है। अगर आपने अपना बूथ जीत लिया, बूथ के लोगों का दिल जीत लिया, तो संकल्प से सिद्धि की हमारी यात्रा को तेज करने से हमें कोई नहीं रोक सकता।
Captain abhinandan.
तो मुझे अच्छा लगा और आप अपने अपने घरों में बैठ करके, अपने गाँवों में बैठ करके आज मेरे से बात कर रहे हैं और शायद ये भी वीडियो कॉन्फ्रेंस है इतनी बड़ा विस्तार से बात, ये भी शायद एक रिकॉर्ड बन जाएगा। मैं भारतीय जनता पार्टी के सभी पदाधिकारियों का, श्री अमित भाई शाह का।
शुरुआत देश से हुई, कहा गया कि देश मजबूत है, देश एक है, फिर देश से दल पर आए और फिर आखिरी में कहा रिकॉर्ड बन जाएगा। भाजपा नेता नरेंद्र मोदी खूब रिकॉर्ड बनाए, लेकिन भाजपा नेता नरेंद्र मोदी ये याद रखें कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं। अपने दोनों रोल अलग अलग रखें तो बेहतर होगा। और ये तो अब कोई बोले ही ना, चाहे भाजपा का हो, चाहे कांग्रेस का, चाहे किसी और दल का, कि सियासत नहीं होनी चाहिए। क्योंकि जैसे ही किसी के मुखारविंद से ये शब्द निकलते हैं, हिंदुस्तानियों को ये इल्हाम हो जाता है कि सियासत अब होने को है। नरेंद्र मोदी के इस मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में जरूर दर्ज करवाएँ। लल्लन टॉप ये नहीं कहता है कि तनाव के वक्त सियासी गतिविधियां ना हो। लल्लन टॉप ये नहीं कहता है कि विभिन्न राजनीतिक दल लोकसभा चुनाव की तैयारी ना करें, प्रचार ना करें, पर यह तो कहेगा ही ना कि जो चीजें देश हित में है, देश जिसका बार-बार जिक्र होता है सबकी जबान से, उसको दलीय राजनीति और दलीय फायदे के लिए इस्तेमाल ना करें। आप देख रहे हैं दी लल्लन टॉप डॉट कॉम।